अब हम प्रॉब्लम नंबर 39 देखते हैं। तो देखिए इसमें क्या बोल रहा है, verify whether the following function are valid potential function. ये वैलिड potential function है या नहीं है, ये वेरीफाई करना है। तो देखिए फाई की ये इक्वेशन दिया है, ये दिया है, ये दिया है और ये आपको दिया हुआ है। ठीक, चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए अगर कोई वैलिड potential function है तो क्या होना चाहिए, लैप्लास इक्वेशन आपके सेटिस्फाई होना चाहिए। हम जानते हैं लैप्लास इक्वेशन क्या होता है, that is del square phi upon del x square plus del square phi upon del y square equal to zero. तो देखिए ये फाई की वैल्यू दिया था, तो पहले हमको क्या निकालना पड़ेगा, del square phi upon del x square. इसका दो बार डिफ्रेंसिएशन आपको करना पड़ेगा एक्स के रिस्पेक्ट में, तो आपको क्या मिलेगा, टू ए मिलेगा। इसका दो बार डिफ्रेंसिएशन करना पड़ेगा वाई के रिस्पेक्ट में, तो आपको क्या मिलेगा, माइनस टू ए मिलेगा। तो देखिए del square phi upon del x square plus del square phi upon del y square equal to zero आना चाहिए। कब, वैलिड potential function को सेटिस्फाई करने, है ना, वैलिड potential function होने के लिए लैप्लास इक्वेशन की ये, ये जो वैल्यू इक्वल टू क्या आनी चाहिए, जीरो आनी चाहिए। तो देखिए जब आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये इक्वल टू जीरो आ जाएगा, मतलब ये क्या है, it is a valid potential function है, it is a valid potential function है। अब phi equal to a cos x है, तो इसका भी दो बार डिफ्रेंसिएशन करेंगे आप एक्स के रिस्पेक्ट में, तो आपको मिलेगा माइनस ए कॉस एक्स। इसी का दो बार डिफ्रेंसिएशन करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू वाई के रिस्पेक्ट में, तो ये आपको जीरो मिलेगा। इन दोनों को जब आप ऐड करेंगे तो माइनस ए कॉस एक्स मिलेगा। तो it is not a valid potential function, क्योंकि लैप्लास इक्वेशन आपकी सेटिस्फाई नहीं हो रही है। तीसरा देखिए phi equal to a x y, तो पहले आपने इसका दो बार डिफ्रेंसिएशन करा एक्स के रिस्पेक्ट में, तो ये आपका जीरो आ गया। इसी टर्म का दो बार डिफ्रेंसिएशन करा वाई के रिस्पेक्ट में, तो ये भी जीरो आ गया। तो देखो दोनों को जोड़ेंगे तो जीरो ही आ जाएगा, इन दोनों को जोड़ेंगे तो आपका जीरो ही आ जाएगा। तो it is a valid potential function है। इसी तरह देखिए आपको दिया phi equal to m log x दिया, तो लॉग एक्स का पहली बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो वन बाई एक्स आ जाएगा, फिर सेकंड बार करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो क्या आ जाएगा, minus one upon x square आ जाएगा। तो देखिए del square phi upon del x square करा तो पहले दो बार डिफ्रेंसिएशन इसका करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो इतना आ जाएगा, फिर इसका दो बार डिफ्रेंसिएशन करेंगे वाई के रिस्पेक्ट में तो आपका जीरो आ जाएगा। ठीक, इन दोनों को ऐड करेंगे तो इतना आ जाएगा। तो देखिए आपकी लैप्लास इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है, so this is not a valid potential function, ये वैलिड potential function आपका नहीं है। ठीक, फिर हम आगे बढ़ते हैं, हम अब देखते हैं प्रॉब्लम नंबर 43 देखते हैं। तो देखिए इसमें बोल रहा है a steady incompressible two dimensional velocity. देखिए स्टेडी है क्योंकि इसमें टाइम वाली टर्म नहीं आ रही, ठीक है। इनकम्प्रेसिबल है मतलब डेंसिटी इसकी कांस्टेंट है। टू डायमेंशनल Velocity है, देखिए खाली यू और वी आ रहा है, डब्ल्यू नहीं आ रहा है, ठीक है। इसमें खाली एक्स और वाई आ रहा है, जेड नहीं आ रहा है, इसमें जेड नहीं आ रहा है, इसलिए टू डायमेंशनल फ्लो है, ठीक है। Determine the location of stagnation point. देखिए स्टिग्नेशन पॉइंट वो पॉइंट होता है जहां पे फ्लूइड पार्टिकल की Velocity कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। स्टिग्नेशन पॉइंट वो पॉइंट होता है जहां पे फ्लूइड पार्टिकल की Velocity कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। इसको हम आगे काफ़ी पढ़ने वाले हैं डेप्थ में, आगे के चैप्टर्स में, तो अभी तो इतना याद रखिए। स्टिग्नेशन पॉइंट पे you component of velocity कितनी हो जाएगी, zero, v component of velocity कितनी हो जाएगी, जीरो, और डब्ल्यू कंपोनेंट ऑफ Velocity कितनी हो जाएगी, जीरो। मतलब फ्लूइड पार्टिकल की Velocity कितनी हो गई, जीरो हो गई। तो हमें वो कोऑर्डिनेट निकालना है, determine the location of stagnation point. तो देखिए आपको ये इक्वेशन दिया है, इस इक्वेशन में देखिए स्टेग्नेशन पॉइंट पे u equal to zero, v equal to zero होता है, तो इस u को मैंने जीरो कर दिया और v को जीरो कर दिया, तो ये आपकी इक्वेशन बन गई। इन दोनों इक्वेशन को हम सिंपली सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। इसमें दो ही अननोन है, एक्स और वाई। तो देखिए इसको मैं इक्वल टू का दूसरा साइड ले जाऊंगा तो माइनस वन हो जाएगा, ये माइनस टू को इक्वल टू को इधर ले जाऊंगा तो टू हो जाएगा। अब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिएगा तो you will get the value of x and minus one point five, ठीक है। तो ये आपका स्टेग्नेशन पॉइंट है, इस पॉइंट पे फ्लूइड पार्टिकल की Velocity आपकी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। फिर हम अगला प्रॉब्लम देखते हैं, प्रॉब्लम नंबर 46 देखते हैं, ठीक। इस वाले प्रॉब्लम में बोल रहा है the velocity component in two dimensional flow. देखिए u और v खाली आपको दिया है, x और y आपको खाली दिया है, तो ये टू डायमेंशनल फ्लो हो गया। So that this component represent a case of irrotational flow. ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये कंपोनेंट इररोटेशनल फ्लो आपके रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो देखिए अगर फ्लो आपका इररोटेशनल है तो ओमेगा जेड इक्वल टू कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। अगर फ्लो आपका क्या है, इररोटेशनल है, तो ओमेगा जेड की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, जीरो आपकी आनी चाहिए। तो देखिए हम जानते हैं omega z is equal to क्या होता है, ओमेगा जेड आपका क्या होता है, that is one by two del v upon del x minus del u upon del y. तो देखिए आपको यहाँ पे यू दिया हुआ था, आपने इसका क्या करा, del u upon del x निकाला। जब निकालेंगे तो ये टर्म आपकी जीरो हो जाएगी, ये कितना बचेगा, खाली टू बचेगा, two minus two x y बचेगा, तो two minus two x y कर दिया, ठीक है। फिर आप क्या करेंगे, del u upon डेल वाई करेंगे, ठीक है, हमको क्या करना है, del v upon del x की वैल्यू चाहिए और del u upon del y चाहिए। तो देखिए del u upon del y जब आप करेंगे, del u upon del y आप करेंगे तो आपकी इतनी वैल्यू आ जाएगी। फिर del v upon del x करेंगे तो आपकी इतनी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। ये del v upon del x आ गया, del u upon del y आ गया। अब देखिए इन दोनों को अपन माइनस कर देंगे तो देखिए हमने यहाँ पे लिखा है del v upon del x इतना आया minus of del u upon del y, तो देखिए omega z equal to zero आ रहा है। ओमेगा जेड कितना आ रहा है, जीरो आना है। अगर रोटेशन इज जीरो है, रोटेशन आपका जीरो है, इसका मतलब क्या है, फ्लो आपका कैसा है, इररोटेशनल फ्लो है। फिर हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं, प्रॉब्लम नंबर 50 देखते हैं। तो देखिए इस प्रॉब्लम में क्या बोल रहा है, verify whether the following stream function represent irrotational flow. हमें ये बताना है कि ये इररोटेशनल फ्लो है। तो देखिए ये आपको इक्वेशन दिया है। अगर देखिए ये क्या करेगा, अगर psi stream function psi irrotational flow है तो ये किसको सेटिस्फाई करेगा, लैप्लास इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो देखिए ये साई के टर्म में लैप्लास इक्वेशन है, del square psi upon del x square plus del square psi upon del y square equal to zero, ये हमने पढ़ा था, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे साई दिया हुआ है आपको, साई आपको दिया है, तो del psi upon del x कर देंगे, फिर del square psi upon del x square कर देंगे। यहाँ पे साई दिया है तो del psi upon del y कर देंगे, फिर del square psi upon del y square कर देंगे, तो इतना आ जाएगा। तो del square psi upon del x square कितना आ रहा है, minus two, del square psi upon del y square कितना आ रहा है, टू। इन दोनों को ऐड कर देंगे तो इक्वल टू जीरो आ गया। तो क्या हुआ, as the Laplace equation is satisfied so the equation, ये, ये इक्वेशन रिप्रेजेंट है इररोटेशनल फ्लो, ये इररोटेशनल फ्लो को ये रिप्रेजेंट कर रही है। इसी तरीके से कैसे ये आपको दिया है a x square y square आपको दिया है, तो साई आपको दिया है, तो पहले del psi upon del x निकालिएगा, del square psi upon del x square निकालिएगा, फिर ये साई दिया है del psi upon del y निकालिएगा, del square psi upon del y square निकालिएगा, फिर इन दोनों को जोड़िएगा, तो इन दोनों को जोड़ा तो नॉट इक्वल टू जीरो आ रहा है, नॉट इक्वल टू जीरो आ रहा है। इसका मतलब Laplace equation is not satisfied, मतलब it does not represent a irrotational flow, ये इररोटेशनल फ्लो को रिप्रेजेंट नहीं करेगा, ठीक। तो आप इसका डिफ्रेंशिएशन खुद से करिएगा, ये सोल्यूशन आपके सामने रहेगा। फिर हम देखते हैं ये प्रॉब्लम है psi equal to a x minus b y square दिया है, ठीक है, ये साई की वैल्यू दिया है, तो वही आपने del psi upon del x निकाला, del square psi upon del x square निकाला, फिर del psi upon del y निकाला, del square psi upon del y square निकाला। तो इन दोनों को फिर जोड़ना पड़ेगा, ये दोनों को जोड़ने के बाद इक्वल टू जीरो आना चाहिए, नॉट इक्वल टू जीरो आया।
मतलब ये भी इररोटेशनल फ्लो को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है क्योंकि लैप्लास इक्वेशन आपके सेटिस्फाई नहीं हुई। अगर ये प्रॉब्लम है psi equal to x y आपको दिया है, फिर आपने del psi upon del x निकाला, del square psi upon del x square निकाला, तो देखिए यहाँ पे इन दोनों की वैल्यू इक्वल टू जीरो आ रही है, ठीक है, तो zero plus zero equal to zero आ जाएगा, तो लेप्लास इक्वेशन आपकी सेटिस्फाई हो गई। तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये इरोटेशनल फ्लो को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पे ये भी बिल्कुल सेम सिंपल प्रॉब्लम है। आपने क्या करा, del square psi upon del x square की वैल्यू निकाल ली, del square psi upon del y की वाई स्क्वायर की वैल्यू निकाल ली, तो एक प्लस टू ए है, एक माइनस टू ए है, तो ये इक्वल टू जीरो आ जाएगा। मतलब इस केस में ये जो इक्वेशन है ये किसको, लेप्लास इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही है, मतलब ये इरोटेशनल फ्लो है। ये इक्वेशन किसकी है, इरोटेशनल फ्लो की। ये हम थोड़ा देख लेते हैं। तो देखिए phi equal to u r cos theta plus u by r cos theta है, ठीक है। इसमें क्या हो गया, ये पोलर कोऑर्डिनेट में आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए पोलर कोऑर्डिनेट में ये आपकी लेप्लास इक्वेशन होती है, one by r del phi upon del r plus del square phi upon del r square plus one by r square del square phi upon del theta square equal to zero आना चाहिए। तो देखिए ये फाई आपको दिया था, तो पहले आपने del phi upon del r की वैल्यू निकाली, तो इसका डिफ्रेंसिएशन आपने किसके रिस्पेक्ट में किया, आर के रिस्पेक्ट में किया। फिर आपने यहाँ पे del square phi upon del r square करा, इसका फिर से डिफ्रेंसिएशन आपने कर दिया आर के रिस्पेक्ट में, तो आपको ये मिल जाएगा। फिर उसके बाद क्या था, ये फाई की इक्वेशन दी थी, अब आपने del phi upon del theta की वैल्यू निकाली, del phi upon del theta, तो आपने इसका डिफ्रेंसिएशन करा थीटा के रिस्पेक्ट में, ठीक है, डेल थीटा के रिस्पेक्ट में आपने इसका डिफ्रेंसिएशन कर दिया। फिर उसके बाद आपने इसका डिफ्रेंसिएशन एक और बार करा थीटा के रिस्पेक्ट में, तो देखिए del square phi upon del theta square आ गई, तो उससे आपकी ये वाली वैल्यू निकल के आ जाएगी। अब देखिए आपकी ये इक्वेशन है one by r del phi upon del r, तो देखिए ये del phi upon del r की वैल्यू है, और वन बाई आर देखिए उसमें खाली आपने मल्टीप्लाई कर दिया। फिर del square phi upon del r square, ये del square phi upon del r square, ये देखिए ये वाली वैल्यू है, ये वाली वैल्यू हमने क्या करा यहाँ पे पुट कर दिया, ठीक है। उसके बाद हमको किसकी वैल्यू चाहिए, one by r square del square phi upon del theta square. देखिए del square phi upon del theta के स्क्वायर ये है आपकी वैल्यू है, इसमें वन बाई आर स्क्वायर कर दिया, ठीक है। तो ये वाली वैल्यू थी, इसमें वन बाई आर स्क्वायर का मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, तो देखिए ये इक्वल टू जीरो आ रहा है, ये इक्वल टू जीरो आ रहा है। As the Laplace equation is satisfied so the equation, ये equation represent a irrotational flow. तो इसमें इसमें किसमें दिया था, पोलर कोऑर्डिनेट में आपको दिया था, तो आपने ये वाला लेप्लास इक्वेशन का यूज करके ये पता कर लिया कि ये इरोटेशनल फ्लो है। इसी तरीके से ये आपका प्रॉब्लम है phi equal to R minus two R sine theta. तो देखिए ये आपकी इक्वेशन हो गई, लेप्लास इक्वेशन हो गई, ठीक है, पोलर कोऑर्डिनेट में आपकी हो गई। तो यहाँ पे फाई दिया है तो पहले del phi upon del R निकाल लीजिए, ये मिल जाएगा। Del square phi upon del R square निकाल लीजिए, ये मिल जाएगा। फाई दिया है, अब del phi upon del theta निकाल लीजिएगा, del square phi upon del theta square निकाल लीजिएगा, ये मिल जाएगा। अब इसमें खाली वैल्यू आपको पुट करना है, तो del square phi upon del R square की वैल्यू देखिए, del square phi upon del R की वैल्यू ये आ गई, तो देखिए यहाँ पे पुट कर दिया, ठीक। बाहर क्या है, वन बाई आर स्क्वायर आपका बाहर था, ठीक है, ये वाली वैल्यू वन बाई आर क्या है, बाहर है। फिर इसी तरह del square phi upon del R square की वैल्यू ये थी, उसको यहाँ पे पुट कर दिया। फिर one by R square del square phi upon del theta square, तो वन बाई आर स्क्वायर यहाँ पे लिख दिया। अब del square phi upon del theta square की ये वैल्यू है, हमने इसको यहाँ पे पुट कर दिया, इसको सॉल्व कर लिया। It is not coming equal to zero, ये जीरो के नॉट इक्वल टू जीरो आएगा। As the Laplace equation is not satisfied, so the equation phi equal to r minus 2 by r sin theta does not represent the irrotational flow. ये irrotational flow को रिप्रेजेंट नहीं करेगा। तो आप ये सारे वीडियो रोक के खुद से आप लोग इसको ट्राई करिएगा। Thank you.